नमस्कार दर्सको धार्मिक चमतकार में आप सभी का स्वागत है म्रत्यू के बाद क्यों मुँ में रखते हैं तुलसी और गंगाजल क्या है धार्मिक मान्यता आईए जानते हैं हिंदू धर्म में कुछ ऐसी मान्यता और परंपरा है जो सदियों से चली आ रही है इसका अपना एक अलग महत्व है जोतिस सास्त्र के अनुसार पर्थवी परजन में सभी जीब जन्तूओं का मृत्यू होना निच्चेती है हिंदू धर्म में जन्म से लेकर मृत्यू तक सोला परकार की परंपराओं का पालन किया जाता है जिसे सोला संसकार कहा जाता है आपने अक्सर ये देखा या सुना होगा कि मरने वाले व्यक्ति के मूह में तुलसी और गंगाजल डाला जाता है क्या आपने कभी ये जानने का प्रियास किया है कि आखिर ऐसक क्यों किया जाता है ऐसे में आईए जानते हैं कि हिंदू धर में मृत्यू के बाद मूह में तुलसी और गंगाजल क्यों डाला जाता है हिंदू धर में गंगाजल का अपना एक अलग महत्व होता है इसका उपयोग ना केबल पूजा पाट में किया जाता है बलकि जब मनुस्थ का मृत्य होता है तो उसके मूह में गंगा जल की कुछ बूदे डाल दी जाती है क्योंकि गंगा जल को सबसे सुद्ध चीच माना जाता है इसलिए पूजपाठो या कोई भी अनुष्ठान सबसे पहले गंगा जल से पूजन सामगिरे और पूज़ा करने वाले को सुद्ध किया जाता है सास्त्रों में गंगा को स्वर्ग की नदी कहा गया है गंगा नदी के बिसे में पुरानों में बताया गया है कि ये भगवान बिसनों के चरण से उत्पन हुई है और सिप के जटाओं में इनका बास है इसलिए मृत्यों के समय मूँ में गंगा जल रखने से सरीर से आत्मा निकलते समय अधिक कष्ट नहीं होता है ये भी माननेता है कि मूँ में गंगा जल होने से यमदूत नहीं सताते हैं और जीप के आगे का सफर आसान हो जाता है भेवारिक रूप से देखा जाता है कि मृत्यों के समय मूँ में जल डालने को उद्देश ये भी है कि सरीर छोड़ कर जा रहा व्यक्ति प्यासा ना जाए इसलिए जब कोई भी इंसान मरता है तो उसके मूँ में गंगा जल डाला जाता है हिंदू धर में तुलसी के पत्ते को भी सबसे पवित्र माना जाता है जब भी घर में किसी भी पिरकार की पूजा अर्चन होती है तो इस पत्ते का उपयोग किया जाता है तुलसी का पत्ता ना केवल पूजा में उपयोग किया जाता है बलकि इसका उपयोग बैग्यानिक रूप से ओस्धी के रूप में भी गोड़कारी माना जाता है आयूरवेद में से खास महत्व दिया गया है आपको बता दू कि मनुस्य के इम्रत्यू के समय गंगाजल के साथ एक और चीज मुँ में रखी जाती है और वहेद तुलसी का पत्ता जोतिस सास्त्र के अनुसर तुलसी को बड़ा ही महत्पूर माना गया है कहते हैं तुलसी हमेशा स्री विष्णू जी के सिर पर सचती है पौराणिक मान्यताओं के अनुसर कहा जाता है कि तुलसी धारन करने वाली को यम्राच कष्टर नहीं देते हैं इसके साथ ही मनुस्य के मरने के बाद सीधा मोक्ष की प्राप्ती हो जाती है इसलिए मरते समय मूँ में तुलसी का पत्ता रखा जाता है आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल धार्मिक चमतकार को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजेगा धन्यबाद